तो जब मैं नया नया Canada आया था ना, मैंने काफ़ी सारी मिस्टेक्स करी थी जो मैं नहीं चाहता कि आप लोग करो, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जहाँ पे मैं ऐसी पांच गलतियों की बात करूंगा जो कि यूजुअली नए international students करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले पॉइंट की अगर हम बात करें तो वो है कि आपको Canada में आते ही मल्टीपल क्रेडिट कार्ड्स नहीं लेने हैं। ठीक है, एक या दो मैक्सिमम क्रेडिट कार्ड्स रखो, क्योंकि होता क्या है कि India में जो है आपको ज़्यादा आपने क्रेडिट कार्ड यूज़ करे नहीं होंगे। अगर आप एक international student हो, नए नए Canada आ रहे हो और आपकी एज अभी कम है, जैसे कि मैं जब आया था मैं अठारह साल का था और मेरा कोई क्रेडिट कार्ड तो था नहीं India में मेरे पास, और मुझे आदत भी नहीं थी क्रेडिट कार्ड यूज़ करने की। तो यहाँ पे अगर Canada में आके आप मल्टीपल क्रेडिट कार्ड्स ले लोगे, एक तो आपको उसकी आदत नहीं है तो आपको आदत पड़ जाएगी क्रेडिट कार्ड्स यूज़ करने की, जो पैसे आपके पास नहीं है वो पैसे खर्च करने की, जो कि काफ़ी बुरी आदत है। आप ज़्यादा खर्च करोगे जितना आप कमाते हो उससे, ठीक है, वो चीज़ एक अच्छी चीज़ नहीं है। दूसरा कि आपको क्योंकि आदत नहीं है क्रेडिट कार्ड्स मैनेज करने की, तो आपको पता नहीं होगा स्टार्टिंग में कि आ, कौन से क्रेडिट कार्ड की स्टेटमेंट कैसे जनरेट होती है, कब आपको बिल पे करना होता है, और अगर आपने कोई स्टेटमेंट या कोई बैलेंस जो है मिस कर दिया पे करने से, तो आपका क्रेडिट स्कोर बहुत जल्दी से डाउन जाएगा। और स्पेशली आपको वो क्रेडिट कार्ड्स अवॉइड करने हैं जो कि आपको ग्रोसरी स्टोर या सुपर मार्केट में मिलते हैं। जैसे कि अगर आप जाओगे रियल कैनेडियन सुपर स्टोर या फिर वॉलमार्ट, तो उनके खुद के क्रेडिट कार्ड्स होते हैं जो कि आपको बेचने का ट्राई करेंगे और कहेंगे कि इस ये ले लो, इससे आपको हमारे स्टोर में डिस्काउंटेड आइटम्स मिलेंगे, इतने पॉइंट्स वॉइंट्स मिलेगा, कैशबैक मिलेगा। लेकिन ऐसी गलती मत करना, क्योंकि इन मोस्ट केसेस ये जो क्रेडिट कार्ड्स होते हैं इनका कोई स्पेशल बेनिफिट नहीं होता लेने का, और उल्टा जो है यूजुअली इंटरेस्ट जो है वो हाई रहता है। तो अगर आपने कोई पेमेंट मिस कर दी तो एक तो आप क्रेडिट स्कोर तो वैसे डाउन जाना ही है और आपको हाई इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। ठीक है, तो सिंपली एक या दो क्रेडिट कार्ड्स अपने पास रखो। जब मैं नया नया Canada आया था तब मेरे पास सिर्फ एक क्रेडिट कार्ड था, फिर पाँच छः महीने बाद जो है मैंने अपना सेकंड क्रेडिट कार्ड लिया। उसके बाद जो है अब डेढ़ साल हो गए Canada में और मैंने अपना तीसरा क्रेडिट कार्ड अप्लाई करा हुआ है, जिसमें मुझे सात हज़ार डॉलर की लिमिट मिली है। लेकिन इट्स फाइन नाउ, क्योंकि मुझे पता है क्रेडिट कार्ड्स कैसे मैनेज करने हैं और मुझे पता है कि मैं अपनी लिमिट में ही खर्चा करूंगा, क्योंकि वो मेरी आदत बन चुकी है। क्योंकि स्टार्टिंग मेरे पास सिर्फ हज़ार डॉलर की लिमिट थी, तो अब सात हज़ार की भी लिमिट है, तो मेरा एक्सपेंडिचर जो है वो उतना ही रहेगा और वो अपने आप को मैंने कंट्रोल कर लिया उस एरिया में। ठीक है, तो आपको अपने सबसे पहले आदत डालनी है, थोड़ा क्रेडिट कार्ड यूज करो, उसके बाद आप जो है एक बेटर क्रेडिट कार्ड की तरफ जा सकते हो। मल्टीपल क्रेडिट कार्ड्स आते ही Canada मत लेना। और बाय द वे तुम सोच रहे हो कि मैं वीडियो कहाँ पे बना रहा हूँ, तो वीडियो भाई मैं अपने रूम में ही बना रहा हूँ। ये मेरा स्टूडियो सेटअप है, ये जहाँ पे मैं अपने सारे गाने वाने रिकॉर्ड करता हूँ। अगर तुमने मेरे गाने सुने तो वो भी आके सुन सकते हो। और मैं अंदर वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अभी बाहर जो है साढ़े पाँच बज रहे हैं शाम के, और तुम देखो कितना अंधेरा हो रहा है। ये देखो भाई, बाहर जो है इतना अंधेरा हो रहा है। इस चक्कर में मैं घर के अंदर वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि बाहर तो बनाने का मतलब ही नहीं है भाई, दिखेगा ही नहीं कुछ। तो Canada के बारे में ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि यहाँ पे जो है विंटर्स में पाँच या छः बजे तक जो है रात हो जाती है, और अगर तुम समर्स की बात करो, अगर तुम समर्स में आ रहे हो तो तुम देखोगे कि यहाँ पे नौ या दस बजे तक जो है दिन ही रहता है। तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है एक Canada के बारे में। और बाय द वे अब चलते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की तरफ, जो कि है कि आपके पास हमेशा एक एक्टिव हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी होनी चाहिए। ये ऐसा इसलिए क्योंकि Canada में हेल्थ केयर काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है। ठीक है, मैं जब से Canada लैंड हुआ हूँ तब से आज तक डेढ़ साल हो गया, मैं seventy five dollars per month पे करता हूँ अपने हेल्थ इंश्योरेंस के, जो कि मुझे गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है। जिस क्योंकि मैं ब्रिटिश कोलंबिया में रहता हूँ तो यहाँ का एक, एक मेडिकल इंश्योरेंस है जिसका नाम है British Columbia medical service plan, B C M S अगर तुम ब्रिटिश कोलंबिया में आ रहे हो तो तुम इसके लिए अप्लाई करो, अगर तुम किसी और प्रोविंस जा रहे हो तो वहाँ का देख सकते हो कौन सा बेस्ट इंश्योरेंस है, हेल्थ इंश्योरेंस। क्योंकि अगर तुम्हारे पास हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है और यहाँ पे तुम्हें कोई दिक्कत हो जाती है तो लाखों करोड़ों का बिल आ सकता है, जो कि I am sure कि आपको नहीं देना अच्छा लगेगा। तो इसलिए at all times have an active health insurance policy. और जब तुम इवन इंडिया से Canada हो ना, मैं तो तब भी सजेस्ट करता हूँ कि एक ट्रैवल इंश्योरेंस लेके आओ, ताकि तुम्हें अगर इन केस Canada आते ही तुम्हें कुछ भी मेडिकल नीड हो तो तुम इजीली जो है फ्री में जो है अपना सब कुछ करवा पाओ। हेल्थ इंश्योरेंस मैंने तीन हज़ार रुपये का लिया था जब मैं इंडिया से Canada आया था। वो I think मैंने दो हफ्तों का लिया था, क्योंकि दो हफ्तों के बाद मेरा जो है Canada में एक हेल्थ इंश्योरेंस स्टार्ट हो गया था। तो दो हफ्तों का इंश्योरेंस जो है मैं इंडिया से ही लेके आया था, ताकि अगर मुझे कुछ दिक्कत हो तो मुझे लाखों करोड़ों रुपए ना देने पड़े। और हाँ यार, अगर तुम फ्यूचर में Canada आ रहे हो तो मेक श्योर कि तुम अपना Canada का सिम इंडिया से ही लेके आओ, जिसमें तुम्हें काफी सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं। आपको एक बहुत ज्यादा अमेजिंग प्लान मिलेगा जो कि है फोर्टी डॉलर्स में फोर्टी जीबी डेटा, जो कि काफी इंसेन प्लान है, क्योंकि जब मैं नया नया Canada आया था मैं पे करता था फिफ्टी फाइव डॉलर्स दस जीबी डेटा के। तुम्हारे इंडियन एड्रेस पे ये सिम डिलीवर हो जाएगा, तुम्हें कोई डिलीवरी चार्जेस भी नहीं देने पड़ेंगे। और जब तुम Canada आओगे, Canada में लैंड करोगे, तो तुम इजीली अपने कैनेडियन रिलेटिव्स को कॉल कर पाओगे, या फिर अगर तुम्हें ऊबर बुक करनी है तो तुम्हारा इंटरनेट भी चल रहा होगा, तो काफी ज्यादा कन्वीनियंट हो जाता है। तुम्हें करना क्या है कि मेरे डिस्क्रिप्शन में तुम्हें एक लिंक मिलेगा, वहां जाना है और अपनी डिटेल्स फिल इन करनी है और अपने इंडियन एड्रेस पे तुम्हें Canada का सिम मंगा सकते हो। अब चलते हैं हमारे थर्ड पॉइंट की तरफ। अब जो है थर्ड पॉइंट काफी फनी है और वो है कि भाई स्कैम्स में मत फंसना। Canada में काफी सारे स्कैम्स होते हैं just like India, and sadly इनमें से काफी सारे स्कैम्स ऐसे हैं जो कि इंडियंस ही करते हैं, और कुछ स्कैम्स ऐसे हैं जो कि मैंने देखे हैं चाइनीज कॉल्स आती हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ से कॉल्स आती हैं। तो प्लीज यार स्कैम्स में मत फंसना। मेरी अभी एक फ्रेंड है जो कि अभी एक स्कैम में फंसी थी। उसने क्या करा था, I think उसको एक मैसेज आया था कि कैनेडियन गवर्नमेंट ने आपको चार सौ डॉलर भेजे हैं, उसने उस पर क्लिक करके अपने बैंक की डिटेल्स डाल दी और उसके सारे पैसे उड़ गए। I know हंसना नहीं चाहिए, बट ऐसे भाई स्कैम्स हो रहे हैं और लोग फंस भी जाते हैं। तो मेक श्योर कि तुम ऐसे स्कैम्स में मत फंसो। और कॉल्स में भी काफी सारे स्कैम्स आते हैं कि आपकी यूपीएस की डिलीवरी जो है या फिर इस चीज की जो है आपकी एक पार्सल फंसा हुआ है तो आपको यहाँ पे लॉगिन करके अपनी डिटेल्स डालनी है या फिर ओटीपी बताना है ताकि आपका पार्सल आपके घर पे डिलीवर हो पाए। तो वो सारे स्कैम्स होते हैं। और इवन भाई लिंक्डइन पे मुझे मैसेजेस आते हैं भाई स्कैम्स के। अब एमएलएम स्कैम्स भी कुछ होते हैं, ठीक है। इंडिया में भी तुमने सुना होगा मल्टी लेवल मार्केटिंग, ठीक है। ऑल्दो इनको तो मैं स्कैम्स कह नहीं सकते, बट टेक्निकली ये स्कैम्स की मैं इनको लेबल में ही डालूंगा, क्योंकि इसमें जो है तुम्हें फॉल्स होप देते हैं, तुम्हारे इमोशन के साथ मैनिपुलेट करते हैं। इवन मेरे काफी सारे फ्रेंड जो हैं मल्टी लेवल मार्केटिंग में स्कीम्स में जो है फंसे हुए हैं। ऑल्दो अब क्या ही कर सकते हैं, मैं इन चीज़ों में नहीं पढ़ता और मैं रिकमेंड करूंगा कि तुम भी मत पढ़ो। वो वाली स्कीम्स नहीं होती कि एक के नीचे तीन लगाओ और पूरी जिंदगी बैठ के खाओ, तो वो वाली स्कीम्स में प्लीज मत फंसना, क्योंकि इससे अच्छा तुम जितना टाइम उसमें डालोगे उतना टाइम अगर तुम, जैसे मैं यूट्यूब चैनल में लगा रहा हूँ ना, मैं इससे ज़्यादा पैसे कमा रहा हूँ जितने वो कमाते होंगे इतने सेम टाइम लगा के, ठीक है। तो प्लीज़ किसी ऐसी जगह पे अपना टाइम लगाओ जो कि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा हो, बेनिफिशियल हो। इन स्कीम्स में या स्कैम्स में प्लीज मत फंसना, बहुत स्कैम्स होते हैं Canada में और स्पेशली international student के साथ, क्योंकि लोगों को पता है कि वो वर्नरेबल टारगेट्स हैं। अब जो फोर्थ पॉइंट है ना वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और वो ये है कि भाई अपनी अकोमोडेशन जो है वो दिमाग लगा के सोच समझ के चूज करना, ठीक है।
आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं जब आप एक अकोमोडेशन चूज़ कर रहे हो। जब तुम नए नए इंडिया से आते हो Canada, तो you know आपको ज़्यादा पता नहीं होता Canada के बारे में और आपको बस जो कमरा मिल जाए, जो रूम मिल जाए स्टार्टिंग में वहाँ पे आप रहने लग जाते हो। लेकिन ऐसा नहीं करना, प्लीज़ थोड़ी सी रिसर्च करना, क्योंकि मेरे साथ भी ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें हुई हैं जो जिसको लेके जो है मैं काफ़ी सीरियसली रिग्रेट करता हूँ कि भाई काश ऐसा ना हुआ होता या फिर मैं ये डिसीजन नहीं लेता अकोमोडेशन के रिलेटेड। अब तो मैं एक एग्जांपल देता हूँ। अभी रिसेंटली मुझे घर चेंज करना था और मुझे एक बहुत बढ़िया डील मिल रही थी, एक बहुत ही न्यूली बिल्ट घर था जिसमें मुझे एक रूम मिल रहा था बहुत ही अच्छे प्राइस में। लेकिन जब मैं वहां पे गया और मैंने गूगल मैप्स खोल के देखा तो मुझे पता चला कि उस एरिया के एक घंटे दूर तक जो है कोई सुपर स्टोर या ग्रोसरी स्टोर नहीं था, ठीक है। ट्रांजिट की बात कर रहा हूँ, गाड़ी से तो आपको I think पंद्रह बीस मिनट का रास्ता था, लेकिन अगर मैं बस से जाता तो मुझे एक घंटा लगता ग्रोसरी स्टोर पे पहुंचने में। तो इसलिए जो है मैं उस जगह पे नहीं रहा और इवन वो मेरे कॉलेज से भी काफ़ी दूर था, ठीक है। और फाइनली मुझे एक ये कमरा मिल चुका है जो कि मैं तुम्हें दिखाऊंगा नहीं अभी, मे बी फ्यूचर में कभी इसका भी रूम टूर करेंगे, जो कि बहुत प्यारा फर्स्ट फ्लोर पर मैं रहता हूँ और प्राइवेट रूम मैंने लिया हुआ है। प्राइवेट रूम इसलिए लिया क्योंकि जैसे मैंने तुम्हें बताया कि अपनी अकोमोडेशन वाइजली चूज करो, तुम्हारे जो आसपास लोग रहते हैं, अगर तुम शेयरिंग में रह रहे हो तुम्हारा जो पार्टनर होगा या फिर जो you know बाकी और फ्लैटमेट्स होते हैं, तुम्हें ध्यान रखना कि वो सारे लोग भी तुम्हारी वाइब मैच करते हो। क्योंकि देखो हमेशा ऐसा ही होता है कि अगर तुम किसी जगह पे रह रहे हो जहाँ पे चार लोग जो हैं रोज़ बाहर से खाना मंगाते हैं, तो तुम्हारा भी जो है बाहर खाने का या फिर बाहर से खाना मंगाने का जो you know आप मंथली स्पेंड करते हो वो बजट बढ़ जाएगा। अगर कोई अगर आपके सारे जो हैं दोस्त जहाँ पे आप रहते हो, सारे फ्लैटमेट जो हैं घूमने जाते हैं रोज़ ही हर दूसरे तीसरे दिन, तो आपका भी बाहर घूमने का प्लान बन जाएगा, आप भी जाओगे, ठीक है। और अगर वो गाने सुनते रहते हैं पूरे दिन तो आप जो है पढ़ाई वढ़ाई नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो आपको ऐसे रूममेट्स देखने हैं जो कि अंडरस्टैंडिंग हो और जिनके साथ आपके गोल्स मैच करते हो, आइडियोलॉजी मैच करती हो, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाता है। मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स हैं जो कि कहते हैं कि भाई हमें मेंटल पीस ही नहीं मिलती एक जगह पे रह के। वो कह रहे हैं कि भाई तुम मुझसे सौ दो सौ डॉलर ज़्यादा ले लो, लेकिन मुझे एक ऐसी जगह दिला दो जहाँ पे मुझे एक मेंटल पीस मिल जाए, एक ठीक ठाक बंदे मिल जाए साथ में रहने के। और ग्लैडली जहाँ पर भी मैं रहता हूँ यहाँ पे काफ़ी सही चल रहा है सब कुछ, काफ़ी अच्छी मेंटल पीस है और इसलिए मैं यहाँ रहता हूँ, ठीक है। क्योंकि मैंने दूसरी चीज़ें भी काफ़ी से कुछ एक्सपीरियंस करा है पास में दूसरे जहाँ पे मैं रहता था, इसलिए I am really happy कि अब मुझे फाइनली एक अच्छी जगह मिल गई जहाँ पे मैं मेरी जो है मेंटल पीस है। हाँ भाई, तो फिफ्थ पॉइंट की हम बात करते हैं जो कि है कि आपको जो है Canada में आइसोलेटेड होके नहीं रहना है, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि तुम बाहर निकलो, नए लोगों से बातें करो, क्योंकि भाई Canada आना is an experience, ठीक है। तुमसे पढ़ाई के लिए लाखों रुपए पे नहीं कर रहे, तुम एक्सपीरियंस के लिए पे कर रहे हो, ठीक है। जो मैंने अपनी फीस पे करी है अभी, I think कितनी करी है, I think around पच्चीस से तीस लाख के आसपास मैंने फीस पे करी है कॉलेज की। और उस फीस को ना मैं ऐसे मानता हूँ कि मुझे Canada के एक्सपीरियंस का वो प्राइस मैंने पे करा है। तो एक्सपीरियंस को अच्छे से लो भाई, सिर्फ तुम्हें कॉलेज और काम पे नहीं जाना है, ठीक है। तुम्हें you know explore भी करना है Canada, तुम्हें नेटवर्किंग इवेंट्स में भी जाना है, तुम्हें फ्रेंड्स भी बनाने हैं, तुम्हें क्लास में जो है ना चुप चुप होके नहीं रहना, ठीक है। क्लास में बोलो, बातें करो। ये मैंने चीज़ काफ़ी लेट सीखी है, पहले एक दो सेमेस्टर में काफ़ी चुप चुप रहता था, लेकिन उसके बाद जो है ना भाई तुम क्लास में देख लो, क्लास में मतलब सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट जो है ना वो मैं करता हूँ, ठीक है। मैं तुम्हें अपना बता रहा हूँ, अपनी क्लास में अगर मैं तुम्हें बताऊँ, एक या दो लोग और होंगे तीस पैंतीस की क्लास में, लेकिन टॉप पे भाई हमेशा मैं ही रहता हूँ। अगर प्रोफेसर से बात करनी हो या फिर इंटरैक्ट करना हो, कुछ पूछना हो, तो हिचकिचाना बंद कर दो बिल्कुल, क्योंकि तुम Canada आए हो, you can adopt a new personality, ठीक है। किसी को नहीं पता तुम कैसे हो, ठीक है। India में क्या होता था कि अगर एक बच्चा शांत है और वो अचानक से बोलने लग जाए, ठीक है, अपनी पर्सनालिटी चेंज करे, तो लोग समझते हैं इसको क्या हो गया। लेकिन जब Canada हो गए तो लोगों को पता ही नहीं कि तुम्हारी पर्सनालिटी क्या है, तो तुम एक नई शेप ले सकते हो, ठीक है। तुम्हारे पास वो अपॉर्चुनिटी, और मैंने भी उस अपॉर्चुनिटी को ऐसे लिया कि लोगों को पता ही नहीं था Canada में कि मैं किस टाइप का हूँ, ठीक है, मैं क्या करता हूँ, मैं कैसे रहता हूँ। तो मैंने जो मुझे बनना था मैंने अपने आप को वैसे बना दिया, क्योंकि लोग तो जज कर नहीं सकते क्योंकि उनको पता ही नहीं कि मेरा पास्ट क्या था, ठीक है। तो तुम भी वही चीज़ करो, और एक काफ़ी इंपॉर्टेंट मैं तुम्हें टिप दे रहा हूँ, प्लीज़ इसके बारे में सोचना। बाकी अगर तुम्हें कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना है, मुझसे कनेक्ट होना है, तो तुम मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। मेरी Instagram की आईडी यहीं कहीं आ रही होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं Canada से रिलेटेड काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता हूँ। और मैं तुम्हें दो वीडियोस और बताता हूँ जो कि तुम्हें देखनी चाहिए। Number one, a day in my life in Canada, ठीक है, वो वाली वीडियो जो है पूरे दिन का मैंने रूटीन बताया हुआ तुम्हें Canada में कैसे जाता है, वो वीडियो जरूर चेकआउट करना। दूसरा, मेरी कॉलेज की ओरिएंटेशन का व्लॉग, जब मैं नया नया Canada आया था, तो तुम वो वाली वीडियो जाकर जरूर जाके चेकआउट कर सकते हो। This was Samarjeet signing off.